पंजाब में विधानसभा चुनाव से पहले प्रदेश के मुख्यमंत्री charanjeet singh channi के नेतृत्व वाली congress सरकार और पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष navjot singh sidhu के बीच में दोस्तों खींचातान लगातार जारी है। sidhu खुद को मुख्यमंत्री का उम्मीदवार घोषित करवाने के लिए पार्टी हाईकमान पर जो है बेफिजूल का दबाव डालते रहे हैं। अब वो पार्टी के उम्मीदवारों के चुनाव और टिकट के बंटवारे में भी दरअसल अपना दबदबा बनाए रखने की कोशिश में जुटे हैं। sidhu किसी भी कीमत पर खुद को प्रदेश का मुख्यमंत्री चेहरा घोषित करवाना चाह रहे हैं और इसके लिए वो सार्वजनिक मंचों से अपने बयानों के जरिए दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं congress के आला कमान पर। इसी दबाव की रणनीति के तहत sidhu ने अपने Facebook पोस्ट में लिखा कि स्वच्छ और स्वच्छ चरित्र आएगी sidhu सरकार, इस बार पंजाब जीतेगा। इसके पहले दोस्तों वो कह चुके हैं कि बिना दूल्हे का बारात कैसे होगी, हाईकमान को सीएम कैंडिडेट का नाम आगे करना चाहिए। दरअसल congress ने channi को ही मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित किया है, लेकिन channi विरोध में शुरू से खड़े sidhu को ये बात दरअसल पच नहीं रही है। उन्हें लगातार कुपच हो रही है कि कैप्टन नाम के कांटे को उन्होंने रास्ते से हटाया, अब ये channi कैसे आ गया। वो अपने Facebook पोस्ट के जरिए हाईकमान को सीधे तौर पर चुनौती दे रहे हैं कि कुछ दिन पहले एक संवाददाता सम्मेलन में उन्होंने कहा था कि congress का मुख्यमंत्री हाईकमान नहीं, दरअसल जनता तय करेगी। पार्टी सूत्रों के हवाले से न्यू इंडियन एक्सप्रेस ने कहा है कि sidhu के बयानों से परेशान congress नेतृत्व चुनाव के कारण चुपचाप बैठे हुए हैं, क्योंकि कार्रवाई के लिए अभी समय नहीं आया है। पार्टी अभी अपना फोकस चुनावों पर रखना चाहती है। सूत्रों का कहना है कि sidhu टिकट बंटवारे को लेकर भी कतई खुश नहीं है, इसी कारण वो दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि पार्टी नेतृत्व उनसे बात करने के मूड में नहीं है। sidhu को पार्टी को एकजुट रखने के लिए काम करने को कहा गया था। sidhu ने यहां तक धमकी दे दी थी कि पंजाब का या तो मौजूदा सिस्टम नहीं रहेगा या फिर वो नहीं रहेंगे। उन्होंने कहा था कि वो उस व्यवस्था को ध्वस्त करने के लिए काम कर रहे हैं जो हमारे गुरु को न्याय नहीं दे सकी और ड्रग गिरोह में शामिल बड़ी मछलियों को दंडित नहीं करवा सकी। खबर दोस्तों आ रही है कि congress ने पंजाब चुनाव के लिए 70 उम्मीदवारों की सूची तैयार कर ली है। वर्तमान विधायकों और मंत्रियों को अपनी-अपनी सीटों से लड़ने के लिए कहा गया है। वहीं channi, sidhu और बलराम जाखड़ के बीच सीटों को लेकर के अभी भी लगातार तनातनी जारी है। उनके बीच में दरअसल विवाद छिड़ा हुआ है। इन सीटों पर नामों की घोषणा रोक ली गई। माना जा रहा है कि आज congress किसी भी वक्त इसका ऐलान कर सकती है। हालांकि sidhu इन नामों से संतुष्ट नहीं बताए जा रहे हैं और वे टिकट बंटवारे में अपनी मजबूत दखलंदाजी चाहते हैं। यानी कि sidhu लगातार दोस्तों उन विधायकों के लगातार नाम आगे दरअसल रख रही है जिनसे सीधे तौर पर navjot singh sidhu को सपोर्ट मिले, यानी कि चुनाव जीतने के बाद में हाईकमान पर दरअसल दबाव डाल करके वो खुद मुख्यमंत्री बन सके, यानी कि सीधे तौर पर rahul gandhi, sonia gandhi, priyanka gandhi Vadra को चुनौती पर चुनौती देते जा रहे हैं। अब जो congress आला कमान है उसे इस बात का दरअसल बहुत ही ज़्यादा पछतावा हो रहा है कि आखिरकार उन्होंने कैप्टन amarinder सिंह को navjot singh sidhu के कहने से कुर्सी से क्यों हटाया, मुख्यमंत्री के पद से क्यों हटाया। और तमाम मंत्रिमंडल के लोगों ने, तमाम वरिष्ठ नेताओं ने सीधे तौर पर congress आला कमान से ये कहा था कि किसी भी कीमत पर navjot singh sidhu की बात ना मानी जाए, navjot singh sidhu को पंजाब congress का अध्यक्ष ना बनाया जाए। बावजूद इसके sonia gandhi ने यह फैसला लिया और अब इसी की वजह से लगातार राजनीतिक गलियारों में congress आला कमान की फजीहतें होती हुई दिखाई दे रही हैं, क्योंकि दिल्ली से जो दरअसल ऑर्डर्स दिए जा रहे हैं उन्हें पंजाब congress के नेता, चाहे फिर वो navjot singh sidhu हो, channi हो, वो कतई मानने के लिए तैयार नहीं है। लगातार खींचातानी चल रही है और इस खींचातानी की वजह से सीधे तौर पर भारतीय जनता पार्टी को दरअसल फायदा होगा, इस बात से इनकार कतई नहीं किया जा सकता है, क्योंकि जो कैप्टन amarinder सिंह है वो अपनी अलग पार्टी बना चुके हैं, अपनी अलग पार्टी से वो दरअसल चुनावी रण में उतरे हुए हैं। और अब किसानों के जो मुद्दे थे जिस पर कैप्टन amarinder सिंह अड़े हुए थे, जो भी कृषि के जो दरअसल कानून लाए गए थे उनको भी केंद्र सरकार ने वापस ले लिया है। जो मीटिंगें दरअसल हुई थी कैप्टन amarinder सिंह की amit shah के साथ में, भारतीय जनता पार्टी के और दूसरे तमाम बड़े नेताओं के साथ में, उसके बाद से ये कयास जोरों पर हैं कि भारतीय जनता पार्टी और कैप्टन amarinder सिंह के बीच में पोस्ट इलेक्शन अलायंस होना तय है। यानी कि amarinder सिंह दोस्तों एक बहुत बड़ा चेहरा है पंजाब की पॉलिटिक्स में। अगर congress इतने सालों से अगर पंजाब में लगातार सत्ता पर काबिज रही है तो इसमें कैप्टन amarinder सिंह की दोस्तों बहुत ही बड़ी भूमिका रही है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन इस बार पंजाब की सियासी तस्वीर दोस्तों कुछ अलग ही बनकर निकल रही है, क्योंकि कैप्टन amarinder सिंह ने नाराज होकर के congress पार्टी से नाता तोड़ा, अपनी नई पॉलिटिकल पार्टी लॉन्च की और वो सीधे तौर पर चुनाव लड़ रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के साथ में उनके आने के कयासों पर लेकर दरअसल पंजाब के सत्ता के गलियारों में चर्चा जोरों पर है। तो ऐसे में जो अब ये नई दरअसल सियासी तस्वीर निकलकर सामने आ रही है, ये कहीं ना कहीं इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि क्या पंजाब से भी congress का सूपड़ा साफ होने वाला है, क्योंकि पंजाब में congress की बर्बादी की पटकथा जो navjot singh sidhu ने दरअसल लिखनी शुरू की थी वो अभी बंद नहीं हुई है। वो लगातार congress आला कमान को चेतावनी दे रहे हैं कि उन्हें मुख्यमंत्री पद का कैंडिडेट घोषित किया जाए, उन्हें मुख्यमंत्री बनाया जाए, क्योंकि navjot singh sidhu ने कैप्टन amarinder सिंह का पत्ता इसीलिए कटवाया था कि उन्हें मुख्यमंत्री पद पर जो है बैठाया जाए, लेकिन पार्टी ने उनको प्रदेश अध्यक्ष बना दिया, अभी भी उनको दरअसल मुख्यमंत्री पद की कुर्सी नहीं मिल पाई। तो ऐसे में अब कैप्टन amarinder के हटने के बाद में अब जो दरअसल लड़ाई चल रही है वो channi वर्सेस navjot singh sidhu और navjot singh sidhu वर्सेस दिल्ली का आला कमान यानी कि priyanka gandhi वाड्रा, sonia gandhi और rahul gandhi के बीच में चल रही है, जो सीधे तौर पर पंजाब congress के लिए एक बहुत ही बड़ा सेटबैक साबित होने वाली है। और आप यकीन मानिए कि अगर पंजाब में congress की करारी हार होती है, क्योंकि अगर पूरे देश में हम दरअसल एक नज़र डाल के देखें तो देश के नक्शे में पंजाब ही एक ऐसा स्टेट है जहां पर congress पार्टी की मजबूत पकड़ है। यहां पर भारतीय जनता पार्टी का उतना वर्चस्व नहीं है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन जिस तरीके से जो दरअसल पंजाब में सियासी उलटफेर देखने के लिए मिल रहे हैं, मैं बदलाव की बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी एक समय पर भारतीय जनता पार्टी का उतना बड़ा वर्चस्व नहीं था। जब एक बार पाँच साल बहुजन समाज पार्टी आया करती थी, उसके बाद में समाजवादी पार्टी आ जाया करती थी, यानी कि कभी मायावती मुख्यमंत्री रहते थे, कभी मुलायम सिंह यादव और फिर अखिलेश यादव का दौर आया। लेकिन भारतीय जनता पार्टी को सबसे बड़ा फायदा कब मिला? जब सपा के अंदर ही दरअसल जो चाचा भतीजे के बीच में जो फूट पड़ चुकी थी और समाजवादी पार्टी दरअसल जो है दुफाड़ हो चुकी थी, उसकी वजह से वजह से उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को खासा फायदा मिला था। अब वही वाकया दरअसल पंजाब में भी घटित होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि जिस तरीके से पंजाब में जो congress पार्टी है, जो कि सबसे मजबूत पार्टी मानी जाती है, वहां पर चुनाव के नज़रिए से, वोटों के नज़रिए से वो दरअसल अब तिफाड़ हो चुकी है अपनी अपनी खींचातानी में। उधर कैप्टन amarinder सिंह बड़ा चेहरा है ही, जिनके साथ में चांसेस हैं कि भारतीय जनता पार्टी जो है अलायंस करके वहां पर सरकार बना सकती है। तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा जो है ये फ़ायदा हो सकता है और जो आपसी कलह चल रही है congress में, वो पंजाब congress के लिए बड़ा सेटबैक साबित होने वाली है, ये मैं दावे के साथ में कह सकता हूँ। बहरहाल जो पंजाब congress के नेता हैं navjot singh sidhu, जो लगातार rahul gandhi और priyanka gandhi वाड्रा और sonia gandhi को लला, लगातार ललकार रहे हैं, इस पर आपकी जो भी राय है, क्या आपको भी लगता है कि पंजाब में इस बार congress जो है ये आपसी कलह की वजह से धड़ाम से गिरने वाली है? जो भी आपकी राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।